दर्शकों की संख्या भाती भाती की हैं तो उन सभी दर्शकों को नमान नमस्कार मोदी जी अब लगबग आखरी दौर आ गया है चुनाव का क्या जो आपने लक्ष तेह किया था चार सो पार का आपको लगता है कि वह पार हो रहा है क्योंकि विपक्स तो कद्मिंज्ट है कि ऐसा नहीं हो रहा है वो कह रहे हैं कि 220-240 होगा आखरी दौर शब्द प्रवग की आपने मुझे उसमें बहुत सी चीजे नजार आ रही है एक हमारा एक नया दौर शुरू होगा उसका उसके अंदर संकेत है दूसरा जो लोग बड़े सपने देख करके बड़े वादे कर रहे थे उनके लिए भी आखरी दौर है तो चुनाव का अखरी दौर ऐसा है इतना नहीं उनकी स्थित्यों का भी आखरी दौर है प्रधान मंत्री जी आरक्षन इतना बड़ा मुद्दा इस बार कैसे बन गया आप तो माइक्रोचेप्स और मैनिफैक्ट्रिंग इस पर बात हुए थी लेकिन आपको बार बार हम आरक्षन पर बात करते हैं क्यों देखना पड़ता है मुझे नहीं करना पड़ रहा है मैं जे सचेत कर रहा है मेरे क्योंकि इनको अंधिरे में रख करके यह लोग लूट चला रहे हैं और चुनाव एक ऐसा समय है कि जो सबसे बड़ा संकट आ रहा है उससे देश वाच्छों को मुझे जागरूत करना चाहिए और इसलिए मैं आगरपुर्वक जनता जनादन को समझा रहा है क्योंकि यह दो चीज़े हो रही है एक है भारत के संविधान की मुल्भावना का हनन हो रहा है संविधान की मर्यादाओं को तार तार कर दिया जा रहा है और वो भी अपनी वोट बेंक की राजनीती के लिए अब मुझे याद है मैंने हाउस में कभी कॉंग्रेस के नेताओं को सुना तो यह कहते थे कि प्येस्चू का प्राइविटाइशन कर रहे हैं आप मिटा देना चाहते हैं अब रियालिटी तो है निया गभाजी कर रहे थे लेकिन मेरे सामने आया कि जो लोग इतने बड़े दलीतों के हितेशी अपने आपको कहते हैं आदिवाशियों के हितेशी कहते हैं बे हकीकत में उनके गोर दुश्मन है इनोंने रात-ों-रात एजुकेशनल इंस्टिटूशन्स को माइनवरिटी इंस्टिटूशन्स बना दिया माइन variety इंस्टिटूशन बना दिया तो उन्होंने आरक्षन में खत्म कर दिया अब उनके अधिकार शित्र में नहीं था वैसा एक नियम बदल दिया उन्होंने और युनिवर्सिटी तक को माइनुरिटरी स्टेटेट दे लिया अब दिल्ली में ही जामिया मेलिया जो उन्होंने माइनुरिटरी बढाते उसमें सारे आरख्षां खतम हो गई एडिमिशन में भी नहीं नौकरी में भी नहीं और बाद में तो चीज़े उभर करके आई कि करीब करीब दस हजार ऐसी इंस्टिटूशन से जिसको इस प्रक्रार से आरख्षन के जो एस्सी एस्टी ओबीसी का अधिकार था वो पिछले दरवाजे से उसको चीन लिया गया है संविधान की पिट में छोड़ा भाका दिया है बाबा साहब अंबेड करने जिस सपने से विवस्था खड़ी की थी उसको इन्होंने वोट बेंक के लिए गिर भी रख दिया है तो यह चिंता जनक बाते मेरे सामने जब आई तब मुझे लगा कि मेरा दाई तो बनता है कि म मैनिफेस्टों का दिया और इसलिए मैंने पहला मैनिफेस्टों पर देखते ही मेरा पहला कॉमेंट था कि यह मैनिफेस्टों पर मुस्लिम लिक की छबी है तो दो-तिन दिन तो उनको लगा कि इसका जवाब देने की जरूत नहीं अपने आपकी बात खत्म हो जाएगी हुआ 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 है